हेलो फ्रेंड्स, आज मैं यहाँ पर बना रही हूँ CHICKEN BIRYANI. CHICKEN BIRYANI बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग आठ से दस मीडियम साइज़ की प्याज काट ली थी बारीक। उसके बाद फिर यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया। उसके बाद फिर ये सारी प्याज उसमें डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे, जब तक कि ये लाल कलर में ना आ जाए। इधर मैंने प्याज को चढ़ा दिया है और ये इसको हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। और फिर मैंने दूसरी तरफ इधर कुछ मसाले ले लिए हैं, जिसमें अदरक, लहसुन, जीरा, काली मिर्च और थोड़ी सी प्याज ले लिया था और इसको पीस लिया, ग्राइंडर कर लिया। इधर प्याज लगभग होने वाली है और ये एकदम लाल हो गई थी और मैंने इसको निकाल लिया एक बड़ी सी प्लेट में और फैला कर रख दिया ताकि ये क्रिस्पी रहे। बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी होती है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पर दो के जी चिकन ले लिया है। इसमें जा रहा है जो भी पेस्ट मैंने तैयार किया था, जिंजर, गार्लिक और काली मिर्ची, ये सब डाल करके उसको डाल दिया। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी। इसमें जा रहा है लगभग दो चम्मच धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच मैंने डाला। इसको आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जैसे भी तीखा आपको पसंद हो। और फिर इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है। उसके बाद फिर इसमें जा रहा है नमक। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है चिकन में, क्योंकि चावल में भी रहता है नमक। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक बड़ी कटोरी से एक कटोरी दही होगी तकरीबन। और फिर यहाँ पर मैं दो चम्मच लगभग नींबू का रस डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं CHICKEN BIRYANI मसाला ली हूँ जो कि एवरेस्ट का है। यहाँ पर आप कोई भी कंपनी का CHICKEN BIRYANI मसाला यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो चम्मच CHICKEN BIRYANI मसाला डाल दिया है। अब इस पर मैं डाल रही हूँ गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच। और इसमें डालूँगी थोड़ा सा केवड़ा जल, लगभग इसमें तीन से चार ड्रॉप डालेंगे बस, बहुत ज़्यादा नहीं डालना, उससे बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है। उसके बाद ये सारे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी एक साथ। मिक्स करके इसको थोड़ी देर ढक करके रख देंगे लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए।
इसको काफ़ी अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे मसाले हर एक पीस में पहुँच जाएँ। बस इसको अब ढक दूँगी और रख दूँगी इसको बीस मिनट के लिए। इधर मैंने कुछ मसाले ले लिए हैं जिसमें बड़ी इलायची और काली मिर्च, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता और दालचीनी, जावित्री ये ले लिया है मैंने। इधर मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। इसको मैं कढ़ाई में बना रही हूँ, आप चिकन को कुकर में भी बना सकते हैं। फिर जैसे ही तेल हमारा हो गया उसमें मैंने ये सारे मसाले उठाकर डाल दिए। जैसे ही मसाला थोड़ा लाल हो जाएगा, अब मैं इसमें से चिकन की पीसेस निकाल करके कढ़ाई में डाल दूँगी और उसमें जो भी उसका मसाला बचा हुआ है उसको अभी पूरा नहीं डालेंगे, बस पीसेस उठा करके डाल देंगे और अच्छे से इसको तेल में भून लेंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। जब हमारा चिकन अच्छे से भुन जाएगा तब फिर ये मसाला भी इसमें डाल देंगे। और ये जो प्याज भुनी हुई थी इसको भी ऊपर से डाल दूँगी मैं। सारी प्याज नहीं डालनी है इसमें से, आधी प्याज इसमें चिकन में डालना है, आधी हम जब चावल के साथ इसको लगाएँगे तब डालेंगे। ये मसाला मैंने डाल दिया और अब ढक दिया। बस इसको ढक करके पकाना है जब तक कि अच्छे से पक ना जाए और ड्राई हो जाए। इसमें अभी बहुत सारा पानी छूटा है, अब इसको हम अच्छे से ड्राई कर लेंगे। इधर मैंने इसको अब खोल कर पकाना शुरू कर दिया है। यहाँ पर मैं दो के जी चिकन के लिए दो के जी चावल भी ले ली थी और इसको भिगाकर आधे घंटे पहले रख दी थी अच्छे से वॉश करने के बाद। अब यहाँ पर मैं एक बड़े से पैन में तेल डाल दिया है। उसके बाद इस जीरा, काली मिर्च, बड़ी इलायची, लौंग और तेज़पत्ता ले लिया है। जैसे ही हमारा तेल लाल हो जाएगा उसमें जाए ये सारे मसाले चले जाएंगे और जब ये मसाले थोड़ा सा लाल हो जाएंगे तो हम इसमें चावल को उठाकर डाल देंगे और अच्छे से इसको भून लेंगे। बस भून करके इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस अंदाजे से डालना है कि गीला ना हो जाए चावल। इसको जब इसमें उबाल आ जाए तो बहुत स्लो हीट पर चावल को बनाना है फिर, ताकि अलग-अलग चावल रहे। इधर मैं चटनी बनाने के लिए पुदीना, टमाटर, मिर्ची, अदरक और लहसुन ले लिया था। उसके बाद इसको मैं ग्राइंड कर ली। यहाँ पर बहुत ही अच्छी सी चटनी तैयार होती है, पुदीने की चटनी बहुत सही लगती। इधर चिकन बिल्कुल बनकर रेडी है और फिर चावल भी बनकर रेडी हो चुका है। अब इसको हम दम लगाने के लिए तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने नीचे सबसे पहले चावल डाल दिया और फिर कुछ चिकन की पीसेस डालूंगी और जो मैंने प्याज को फ्राई की थी फिर उसके बाद उस प्याज को डालूंगी और फिर पुदीना काट करके डाल देंगे। उसके ऊपर फिर से चावल डालेंगे इस तरह से इसको हम दो से तीन बार रिपीट कर लेंगे। फिर से चावल डालेंगे, प्याज डालेंगे और पुदीना और धनिया की पत्ती डालेंगे। या फिर आपके पास जो भी अवेलेबल है, केवल धनिया भी डाल सकते हो और केवल पुदीना पत्ता भी डाल सकते हो या फिर दोनों को मिक्स करके। इधर फिर ये हमारी जो फ्राई हुई प्याज है उसको डाल देंगे। इसको डालने से बहुत अच्छी खुशबू आती है biryani में और अच्छा भी लगता है खाने में। ये प्याज बहुत अच्छी लगती है जब biryani के साथ खाते हैं तो। ऊपर से भी डाल दिया धनिया पत्ता और जो हमारा चावल बचा उसको डाल दे रहे हैं। बस वही प्रोसेस हम रिपीट कर लेंगे। यहाँ पर मैं अब कलर डालूँगी। यहाँ पर मैं येलो, रेड और ग्रीन कलर डालूँगी। आप अपने मनपसंद के कलर डाल सकते हैं। और फिर इसमें ऊपर से जाएगा केवड़ा जल, चार से पाँच ड्रॉप डाल देंगे। उसके बाद इसको धीमी आंच पर बिल्कुल रख देंगे लगभग पाँच से दस मिनट के लिए दम देने के लिए। बस फिर इसको निकाल लेंगे और मिक्स करके सर्व कीजिए, एंजॉय कीजिए। यम्मी सी biryani रेडी है। Okay bye.